वर्तमान में अरुनाचल प्रदेश में चक्मा और हाजोंग समुदायों के सरनार्थी होने पर खुब चर्चाएं हो रही है अरुनाचल प्रदेश के सरकार ने उनके आवासिये प्रमान पत्र बनने पर रोक लगा दी है साथी जो आवासिय प्रमान पत्र बन चुके हैं उन्हीं भी रद्ध कर दिया गया है इसी को लेकर 8 जनवरी 2023 को चक्मा और हाजोंग समुदायों के सैकडो सदस्यों ने दिल्ली के जंतर मंतर पर विरोध प्रदर्शन किया वहीं अरुनाचल प्रदेश के कई संगठन के लोग सरकार के इस फैसले का समर्तन किया है साथी दोनों समुदायों को किसी भी हाल में राज्य के आदेवासी के रूप में स्विकार करने से इनकार किया है अब जानते हैं कि चक्मा और हाजों समुदाय कौन है और उनका क्या संगस रहा जो अरुनाचल प्रदेश के लोग उन्हें विदेशी करार देते रहे हैं चक्मा जिसे चंग्मा, सक्मा या संग्मा भी कहा जाता है बागला देश की स्वदेशी आबादी का सबसे बड़ा हिस्सा है या समुदाय पूर्वोतर भारत के कुछ हिस्सों और मयानमार में भी बसा है समुदाय की इंडो आरियन भासा की अपनी लीपी है लेकिन चक्मा लेखन प्रणाली ने अधिकांस भासा के लिए बंगाली लीपी को रास्ता दिया है अधिकांस चक्मा लोग थेरे वेदा बाध धर्म के अनुयाई है चक्माओं को 46 कूलों या गोजवाओं में बाटा गया है इनकी कुलाबादी साल 2011 में 10 लाग पाई गई है हाजों भारतिय उप महाद्वीब के मूल निवासी आधिवासी लोग है विशेश रूप से पूर्वोतर भारतिय राजियों और बांगलादेश के निवासी है अधिकांस हाजों भारत में बसे हुए है ज्यादतर में घाले के गारो हिल्स और असन के आसपास के इलाकों में रहते है हाजों समुदाय मुख्य रूप से चावल के किसान है कहा जाता है कि वे गारो हिल्स में गीले खेतों की खेती लाए जहां गारो लोग क्रिशी के श्लैस और बर्न पदती का इस्तमाल करते थे 2011 के जनगर्ना के अनुसार इनकी कुलाबादी 89,800 है चकमा और हाजों ततकालिन पूर्वी पाकिस्तान अब बांगलादेश के चटगाउं पहारी इलाके के प्रवासी है 1960 के दसक में कर्नफूली नदी पर कप्ताई बांथ से विस्थापित होकर उन्होंने भारत में शरन मागी 1964 से 1966 तक में उनके विस्थापन का एक और कारण धार्मी कुदपीडन भी रहा 1964 से 1979 तक वे ततकालिन North East Frontier Agency में स्थाई रूप से बस गये थे जो अब अरुनाचल प्रदेश राज्ये है भारत सरकार द्वारप पुनरवास की निश्चित योजना के तहट केंदर सरकार ने उन्हें भूमी अधिकार और अन्य सुविधाये प्रदान की थी अरुनाचल प्रदेश में आज़ाधिकांस चकमा और हाजोंग चांगलांग जीले में वास कर रहे है बता दे कि पूरोतर भारत के कई राजियों में बसे इन समुदायों को सूची बद्ध किया गया है लेकिन अरुनाचल प्रदेश में उन्हें सूची बद्ध नहीं किया है अरुनाचल प्रदेश में यह बोज आ गई है कि ये लोग राजिय में रहने के साथ यहां की जमीन नौकरी वा अन्य सुविधाओं का लाब उठाने लगे हैं और इनकी एक अलग सांस्क्रितिक पहचान सामने आ रही है यही वज़ा है कि यहां के लोग उन्हें विदेशी ही मानते रहे हैं अरुनाचल प्रदेश के सरकार ने केंडर से कई बार इन समुधायों को अन्य आसपास के राजयों में विज़ापन करने की मांग करते रहे हैं जिसे पूरा करना मुम्किन नहीं हो पा रहा है यह समुधाय करीब 55-56 सालों से अरुनाचल में वास कर रहे हैं और कोई भी अन्यराज उनके विजधापित करने के इस मांग को सहमती नहीं दे रहे हैं।